हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और ये है मेरे साथ में 110 सीसी की दो ज़बरदस्त बाइक जो कि अपने प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स ऑफर करती हैं। जिसमें से पहली बाइक है अपने पास टीवीएस की स्पोर्ट, जो कि जो कि इस सेगमेंट में सबसे सस्ती बाइक मानी जाती है। वहीं दूसरी तरफ है मेरे साथ में बजाज की प्लेटिना 110, जो कि 110 सीसी के सेगमेंट के हिसाब से ऑलमोस्ट आप सबसे कॉस्टलियर बाइक ज़रूर कह सकते हो, बट उस प्राइस को फुलफिल करते हुए ये कुछ ऐसे फीचर्स देती है जो आपको 110 सीसी की किसी भी गाड़ी में नहीं मिलेंगे। तो उन चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आगे चल के बात करेंगे, बाकी का पूरा एक कंपेयर करेंगे जिसमें कि आपको हम सारी चीज़ें बताएंगे कि ये दोनों बाइक्स एक दूसरे एक दूसरे को क्या कुछ कड़ी टक्कर देती हैं। बाकी का ठीक, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें और आपका ज़्यादा टाइम खराब नहीं करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इन दोनों के ही फ्रंट लुक और फ्रंट ओवर डिजाइन से। तो चलिए सबसे पहले हम बात करें टीवीएस स्पोर्ट के फ्रंट फ्रंट लुक की और फ्रंट में आपको क्या कुछ ऑफर किया जाता है उन सारी चीज़ों की। यहाँ पर आपको एक फुल्ली हेडलैम्प सेटअप जो है वो हेलोजन बल्ब के साथ नजर आएगा, साथ ही साथ जो इंडिकेटर्स है वो आपको हेलोजन ही देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पर आपको एक नॉर्मल नॉर्मल सा फ्रंट का लुक नजर आ जाता है जो कि काफ़ी अच्छा डिजाइन निकल के आएगा। यहाँ आपको टीवीएस की बैजिंग के साथ नजर आएगा। यहाँ आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन नजर आएंगे, साथ ही साथ सत्रह इंच का अलॉय व्हील होगा। अलॉय व्हील के साथ यहाँ आपको जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो ड्रम ब्रेक नजर आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ट्यूब्ड टायर नजर आएगा। कंपनी ने यहाँ पर ट्यूबलेस ऑफर नहीं किया है। बाकी यहाँ फ्रंट की जो बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी निकल के आती है। तो ये कुछ बेसिक फीचर हैं जो आपको टीवीएस स्पोर्ट में नजर आएंगे। अब बात करूँ मैं प्लेटिना 110 की, तो प्लेटिना 110 में आपको जो फ्रंट में सबसे पहले लुक मिलेगा वो यहाँ एक हाइलोजन बल्ब तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ इसमें आपको एलईडी डीआरएल जरूर नजर आ जाएंगे जो कि यहाँ ऊपर की तरफ यहाँ होगा, आपको एलईडी डीआरएल्स नजर आ जाता है। बाकी यहाँ पर भी आपको जो इंडिकेटर्स हैं वो हेलोजन ही नजर आएंगे, बट इनका डिजाइन पैटर्न थोड़ा सा अलग है। कंपनी ने इसको थोड़ा सा प्रीमियम फील दिलाने के लिए कोशिश की है कि ताकि इसको और ज़्यादा प्रीमियम बना सकें। तो यहाँ पर जो सस्पेंशंस हैं वो आपको टेलीस्कोपिक ही नज़र आने वाले हैं, बट ये बाइक आगे से फर्स्ट एंड ओनली ऐसी है जो इस सेगमेंट में आपको कुछ चीज़ें ऑफर करती है। जैसे कि जैसे कि आप देखोगे यहाँ आपको यहाँ ये एबीएस ऑफर करती है कंपनी, मतलब कि ये वन एंड ओनली ऐसी बाइक है जो 110 सीसी में फ्रंट में एबीएस ऑफर करेगी। साथ ही साथ यहाँ आपको 17 इंच का अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर देखने के लिए मिल जाते हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ आपको 240 एमएम का फ्रंट में डिस्क साइज नजर आ जाएगा। मतलब कि यहाँ ये जो बाइक है तो ये जो बाइक है ये वन एंड ओनली ऐसी है जो 110 सीसी के सेगमेंट में आपको फ्रंट में डिस्क विद एबीएस ऑफर करेगी। ये कुछ लिमिटेड फीचर्स है जिसके जिसके बारे में मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में ही बात की थी। अभी आ जाते हैं हम साइड प्रोफाइल पे। तो साइड प्रोफाइल पे सबसे पहले हम बात करेंगे टीवीएस स्पोर्ट पे। तो टीवीएस स्पोर्ट की अगर मैं बात करूँ फ्यूल टैंक की, तो यहाँ पर आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक नजर आएगा। साथ ही साथ जो कलर ग्राफिक्स हैं वो यहाँ पर कुछ पूरे ही ब्लैक थीम के साथ ये कंपनी ने दिए हैं। बात करी जाए इसके इंजन की, तो यहाँ आपको देखने के लिए मिलता है एक सौ दस CC single cylinder four valve B S six phase two engine air cooled होगा, जो जनरेट करेगा eight point one eight P S की power and eight point one newton metre का टॉर्क, जो कि पावर फिगर है, काफ़ी अच्छा है। Four speed box four speed gear box के साथ ये बाइक आपको नज़र आएगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको आ, किक वेरिएंट के साथ, मतलब कि किक के साथ सेल्फ भी ऑफर कर देती है कंपनी, मतलब कि किक और सेल्फ दोनों ही वेरिएंट्स यहाँ पर आपको देखने मिलेंगे, दोनों ही ऑप्शंस नजर आ जाएंगे। बात करूँ मैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, तो 180 mm यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस नजर आएगा इस बाइक में। साथ ही साथ इसकी जो सीट हाइट है, की जो सीट हाइट है वो 790 mm इसकी सीट हाइट नज़र आएगी। और इसका जो वेट है वो आपको ज़्यादा हैवी वेट नज़र आने वाला नहीं है, 112 किलोग्राम की ये गाड़ी आपको नज़र आ जाएगी। बात करूँ मैं रेयर टायर और रेयर लुक और डिज़ाइन की, तो रेयर टायर में आपको 17 इंच का अगेन एलॉय व्हील नज़र आएगा। साथ ही साथ आपको टेलीस्कोप, साथ ही साथ आपको स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन नजर आ जाएंगे। बाकी रेयर में भी आपको ड्रम ब्रेक ही ऑफर करेगी एक गाड़ी। बाकी यहाँ देखोगे ग्रैब हैंडल क्वालिटी काफ़ी अच्छी सी निकल के आएगी। बाकी सीट क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और शॉर्ट हाइट राइडर के लिए बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल ये बाइक हो जाएगी। तो ये तो हो गई साइड प्रोफाइल टीवीएस स्पोर्ट की। अभी चलते हैं हम बजाज की प्लेटिना की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले बजाज की प्लेटिना की फ्यूल टैंक की अगर मैं बात करूँ तो फ्यूल टैंक यहाँ पर ऑफर करेगा ये ग्यारह लीटर का यहाँ ये गाड़ी फ्यूल टैंक ऑफर करती है, जो कि एक लीटर थोड़ा सा ज़्यादा होगा और टीवीएस स्पोर्ट्स है। बात करी जाए इसके इंजन की, तो यहाँ आपको देखने मिलता है 115 CC single cylinder four valve B S six air cooled engine, जो, जो कि जनरेट करेगा 8.48 पीएस की पावर एंड 9.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क। पावर फिगर थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्क में यहाँ नज़र आएगा टीवीएस स्पोर्ट्स से ज़्यादा, हालांकि दोनों ही ऑलमोस्ट सिमिलर से नज़र आती है। बात करिए इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, तो यहाँ आपको 200 mm की काफ़ी लंबी चौड़ी ग्राउंड क्लियरेंस नज़र आ जाएगी। तो ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में ये थोड़ी सी बेहतरीन परफॉर्म कर जाती है। बात करिए इसकी सीट हाइट की, तो सीट हाइट जो है वो आपको यहाँ पर 815 mm सीट हाइट नज़र आएगी। एज कंपेयर टीवीएस स्पोर्ट थोड़ी सी सीट हाइट यहाँ ये ज़्यादा ऑफर करती है। बात यहाँ पर एक चीज़ जो है वो इसको ज़्यादा स्पेशल बनाती है, जो कि यहाँ देखोगे ना काफ़ी अच्छी बैजिंग के साथ यहाँ आपको 110 ABS के साथ बैजिंग नज़र आएगी। साथ ही साथ इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स भी नज़र आ जाते हैं। रेयर टायर की अगर बात करूँ, 17 इंच का alloy wheel with tubeless tyre और रेयर में भी आपको ब्रेक सेंसर नज़र आ जाता है, स्पीडो सेंसर कहते हैं इसे, वो नज़र आ जाता है। बाकी ऑलमोस्ट सिमिलर सी जो चीज़ें हैं वो यहाँ बेसिक सी ही नज़र आएंगी इन दोनों ही गाड़ी में। अभी बात करी जाए बेसिक डिटेल्स की, ऊपर ओवरव्यू की तरफ, जिसमें आपको मीटर के अंदर दिखाऊंगा कि क्या कुछ फीचर्स मीटर के अंदर देखेंगे। तो चलिए टीवीएस स्पोर्ट पर पहले चलें। तो टीवीएस स्पोर्ट में आपको नॉर्मली यहाँ हैंडल बार नज़र आ जाता है, जिसके साथ आगे देखोगे तो आपको एक एनालॉग मीटर नज़र आएगा, जिसके अंदर नॉर्मली ब्लिंकर्स नज़र आते हैं सारे, लाइक न्यूट्रल हो गया, साइड स्टैंड इंडिकेशन हो गया और इंजन लाइट हो गई और एनालॉग में ये फ्यूल मीटर हो गया। बाकी यहाँ स्पीडोमीटर और ओडोमीटर नज़र आ जाते हैं। तो ये कुछ बेसिक सी डिटेल्स हैं जो टीवीएस स्पोर्ट में आपको शो करेंगी। अभी हम चलते हैं प्लेटिना की तरफ। Bajaj Platina की अगर मैं बात करूँ मीटर की, तो यहाँ आपको एक सेमी डिजिटल मीटर यूनिट नज़र आ जाएगी, जिसमें आपको एनालॉग प्लस डिजिटल दोनों ही चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें बेसिक सी ऐसी हैं जो आपको यहाँ थोड़ी सी ज़्यादा मिलेंगी, लाइक लाइक यहाँ हो गया gear indicator. Gear indicator one and only ऐसी है जो गाड़ी ये गियर इंडिकेटर देती है, इसके अलावा और कोई गाड़ी आपको गियर इंडिकेटर नहीं देगी एक सौ दस सीसी के सेगमेंट में। बाकी यहाँ वॉच देखने को मिल जाती है, फ्यूल ऑप्शन डिजिटल में देखने को मिल जाता है, ओडोमीटर डिजिटल में देखने को मिल जाता है। बाकी ब्लिंकर्स जो हैं वो ऊपर की तरफ नजर आ जाएंगे। यहाँ देखोगे एबीएस का बैजिंग भी नजर आ जाता है। और यहाँ एक एनालॉग मीटर में यहाँ स्पीडोमीटर नजर आ जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा होगा। बाकी ये जो बाइक है यहाँ आपको टोटल पाँच गियर नजर आते हैं, जो कि खास बनाती है इस सेगमेंट के हिसाब से इस बाइक को, क्योंकि एक सौ दस सीसी के हिसाब से इसमें आपको पाँच गियर मिलते हैं, जो कि कोई भी गाड़ी ऑफर नहीं करती है। वहीं बेसिक सी डिटेल इन दोनों ही बाइक्स की कि दोनों ही बाइक्स में आपको क्या कुछ मिलता है। अभी बात करूं मैं इन दोनों ही बाइक्स के एवरेज और परफॉर्मेंस की, तो एवरेज के मामले में दोनों ही बाइक्स जो कंपनी क्लेम है वो 80 प्लस का दोनों बाइक कंपनी क्लेम, कंपनी का जो एवरेज है वो कंपनी क्लेम जो करती हैं वो 80 प्लस का दोनों ही बाइक करेंगी। बाकी कस्टमर रिव्यू जो है दोनों ही बाइक्स का 70 का आता ही आता है। बाकी एवरेज के मामले में कहीं ना कहीं मुझे टीवीएस स्पोर्ट जो है वो थोड़ी सी आगे निकलती ज़रूर नजर आएगी। बट यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ निकल के आती है, अगर आपका बजट कम होता है और आप चाहते हो एक फैमिलियर टाइप की बाइक जिसमें कि आपकी फैमिली यूज़ के हिसाब से सारी चीज़ें हो जाएँ, लाइक नॉर्मली यूज़ भी हो जाए, तो आप टीवीएस स्पोर्ट पर ज़रूर जा सकते हैं, क्योंकि आपको बेसिक सी सारी डिटेल्स जो है टीवीएस स्पोर्ट में नज़र आ जाएंगी। जैसे कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम जैसे हो गया, फ्रंट में फ्रंट और रियर ड्रम ब्रेक हो जाएगा, और यहाँ पर आपको एलॉय व्हील नज़र आ जाएंगे। साथ ही साथ जो इंडिकेशन है जैसे कि साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर नज़र आ जाएंगे। और उसकी बजाज की बाइक पे भी जा सकते हैं, बजाज Bajaj Platina जो कि आपको one and only one ten segment के हिसाब से काफ़ी अच्छे फीचर ऑफर करती है, काफ़ी अच्छी अच्छी डिटेल्स ऑफर करती है। हालांकि जो बजाज की प्लेटिना है, बजाज की प्लेटिना भी में भी आपको बेस मॉडल ज़रूर नज़र आएगा, जो कि आपको ऑफर ऐसे ही लगभग फीचर करेगा। वहाँ क्या होगा, वहाँ आपको ओनली किक नज़र आएगी। बाकी ये जो गाड़ी है ये इस प्राइस रेंज के हिसाब से आपको सेल्फ और किक दोनों ही चीज़ें ऑफर करती है। अभी बात कर लेता हूँ प्राइसिंग की, तो प्राइस सबसे पहले मैं बात बात करूँ टीवीएस स्पोर्ट की, तो टीवीएस स्पोर्ट में आपको दो वेरिएंट नजर आएंगे, जिसमें कि एक होगा ये सिंगल टोन कलर, बाकी एक एक कलर होगा जिसमें कि आपको डुअल टोन में लाइक कॉस्मेटिक ग्राफिक्स नजर आ जाएंगे, जैसे कि स्टिकर्स वगैरह नजर आ जाएंगे, जिसमें आपको सबसे पहले ये वाला वेरिएंट जो है वो साठ हज़ार एक्स शोरूम के साथ नजर नजर आएगा। साथ ही साथ दूसरा वाला जो है वो सत्तर हज़ार एक्स शोरूम के साथ नजर आएगा। बाकी यहाँ पर बात करूँ मैं प्लेटिना की, तो प्लेटिना में आपको देखने मिलेंगे टोटल चार वेरिएंट। चार वेरिएंट में क्या होगा, सबसे बेस मॉडल में आपको ओनली किक नजर आएगी जो कि साठ हज़ार से एक्स शोरूम स्टार्ट होगा। बाकी अगर आप टॉप मॉडल पे जाओगे तो अस्सी हज़ार एक्स शोरूम में नजर आओगे, जैसे कि जो कि हमारे सामने खड़ी है। इस इस वाले का जो टॉप मॉडल है वो अस्सी हज़ार एक्स शोरूम है, जिसकी कॉस्टिंग के साथ साथ आपको फीचर्स भी वैल्यूएबल मिलेंगे। मतलब कि कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो लिमिटेड ऐसे होंगे जो इन बाइकों के इस बाइक के अलावा और किसी बाइक में नहीं मिलेंगे, जैसे कि एबीएस हो गया, फाइव स्पीड गियर बॉक्स हो गया, और और जो इंडिकेशन है लाइक गियर इंडिकेटर वो भी आपको इस बाइक में देखने मिलेगा। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इस बाइक में स्पेशल बनाती हैं। बाकी इसके अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस बाइक को स्पेशल बनाती हैं। हालांकि ये दोनों बाइक्स एक दूसरे के कंपैरिजन में तगड़े राइवल तो नहीं है, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो एक्स्ट्रा मिलती हैं। देन प्राइस भी इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा देख मिलता है as compare TVS Sport. But TVS Sport अपने प्राइस रेंज और अपने सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी सस्ती बाइक है और 110 सीसी के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा सस्ती ये बाइक मार्केट में हो जाती है। बाकी का आपको कैसी लगी है ये वीडियो इन दोनों बाइक से रिलेटेड, इन दोनों की बाइक्स की डिटेल्स के रिलेटेड हमें कमेंट करके बताइएगा। बाकी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर कीजिएगा। बाकी ऐसे ही न्यू अपडेटेड वीडियोस और न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही वीडियो हम लेके आते रहते हैं। तब तक के लिए थैंक यू सो मच. बहुत जल्द मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ में।